पृथ्वी के प्रमुख परिमंडल। जब कोई आपसे पूछता है कि आप कहाँ रहते हो, आप हमेशा बताते हैं घर पर। आपका घर कहाँ पर है? आप कहते हैं पृथ्वी पर। ऐसा क्यों? पृथ्वी ऐसा ग्रह है जहाँ जीवन के लिए आवश्यक तत्व मौजूद हैं। ये आवश्यक तत्व हैं भूमि, जल तथा हवा। आप पृथ्वी के जिस भाग पर खड़े हैं वह पृथ्वी का ठोस भाग है। इस भाग को स्थलमंडल कहते हैं। अब आप इस ठोस से खड़े खड़े दूर तक ऊपर देखिए। यहाँ पर हवा के रूप में पृथ्वी को चारों ओर से घेरती हुई ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड तथा दूसरी गैसें पाई जाती हैं। इसे वायुमंडल कहते हैं। और यहाँ पृथ्वी के बहुत बड़े भाग पर जल है, उसे जलमंडल कहते हैं। जहाँ स्थल, जल एवं हवा एक साथ मिलते हैं वहाँ सभी प्रकार की वनस्पतियाँ, जीव, पशु, पक्षी आदि का जन्म होता है। यह जीवमंडल कहलाता है। ये चारों पृथ्वी के परिमंडल के भाग हैं, यानी इनको मिला के क्या कहते हैं? इनको परिमंडल कहते हैं। ये देखिए, आप देख सकते हैं बहुत साफ तरीके से। ये हमारी पृथ्वी है, ये आंतरिक भाग है, क्रोड है, ये मेंटल है, ये कोर है। ठीक है, इस पे ये चारों तरफ आपको दिख रहा है, ये वायुमंडल है। ठीक है, और ये जो आगे है ये जलमंडल दिख रहा है आपको नीला नीला, और ये जो है ये स्थल मंडल दिख रहा है आपको, और ये चारों तरफ वायुमंडल है। और जलमंडल में, वायुमंडल में और स्थलमंडल पर जहाँ जहाँ जीवन है उसको जीवमंडल कहते हैं। इन चारों को कहते हैं पृथ्वी के प्रमुख परिमंडल। ठीक है, इसमें लिखा हुआ है हमारी गोल पृथ्वी के केंद्र को क्रोड कहते हैं, ये क्रोड है। क्रोड के ऊपर की परत को मेंटल कहते हैं, ये पीली वाली मेंटल परत है। और मेंटल के बाहर की परत को भूपर्पटी यानी क्रस्ट कहते हैं। ये पूरी क्या है? ये बाहरी परत है क्रस्ट, भूपर्पटी। अब अगला क्या है? महाद्वीप। समुद्र तल से ऊपर उठे हुए विशालतम भूभाग को महाद्वीप कहते हैं, जैसे एशिया। महासागर किसे कहते हैं? पृथ्वी के ऊपरी धरातल पर बड़ी बड़ी गहरी खाइयाँ एवं खड्ड आपस में मिले हुए हैं जो खारे पानी से भरे हैं। ये विशाल जलराशियाँ ही महासागर कहलाते हैं, जैसे प्रशांत महासागर। स्थलमंडल हमारी पृथ्वी पर सात महाद्वीप हैं: एशिया, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, अटलांटिक, अंटार्कटिका, यूरोप और ऑस्ट्रेलिया। ये सभी महासागरों से घिरे हुए हैं। महाद्वीपों का अधिकांश भाग उत्तरी गोलार्ध में स्थित है, जबकि दक्षिणी गोलार्ध में महासागरों का अधिकांश भाग स्थित है। तो अब हम इसको पढ़ने जा रहे हैं आगे।
ये देखिए आपको सारा कुछ इसमें नज़र आने वाला है। आप इसको देख रहे हैं, ये हमारी पृथ्वी है, ये जल राशियाँ हैं, ठीक है, ये भूमध्य रेखा है। आप देख रहे हैं ये हमारे महाद्वीप हैं, एशिया, यूरोप, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिण अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और अंटार्कटिका, ये सात महाद्वीप हैं। उत्तरी गोलार्ध यानी भूमध्य सागर से उत्तर साइड में ये जो एरिया है, यहाँ पे अधिकांशतः महाद्वीप हैं, यानी स्थल का भाग ज़्यादा है। और दक्षिणी गोलार्ध इस तरफ जल का भाग ज़्यादा है। तो हम ये कह सकते हैं कि दक्षिणी गोलार्ध में जल ज़्यादा है, स्थल कम है, और उत्तरी गोलार्ध में स्थल ज़्यादा है और जल कम है। ठीक है, आगे पढ़ते हैं। आपको ये दिखा दिखाई पड़ रहा होगा कि महाद्वीप में क्षेत्रफल के अनुसार हम देख सकते हैं एशिया सबसे बड़ा है, क्षेत्रफल इसका है चार दशमलव दो छः करोड़ वर्ग किलोमीटर। उसके बाद अफ्रीका तीन दशमलव जीरो चार करोड़ वर्ग किलोमीटर। उसके बाद उत्तरी अमेरिका दो दशमलव पाँच तीन करोड़ वर्ग किलोमीटर। फिर दक्षिण अमेरिका एक दशमलव सात पाँच करोड़ वर्ग किलोमीटर, अंटार्कटिका एक दशमलव तीन तीन वर्ग किलोमीटर, यूरोप एक दशमलव जीरो, ऑस्ट्रेलिया जीरो दशमलव आठ चार। तो कहेंगे क्रम क्षेत्रफल के घटते क्रम में एशिया, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, अंटार्कटिका, ध्यान रखिए, फिर यूरोप और सबसे छोटा महाद्वीप जो है वो ऑस्ट्रेलिया है। ये देखिए आप इस तरह से इसको बड़ी अच्छे तरीके से आप इसको देख सकते हैं। ये अगर एशिया है, ये यूरोप है, ये अफ्रीका है, पहला एशिया, दूसरा अफ्रीका, तीसरे नंबर पे उत्तरी अमेरिका, चौथे नंबर पर दक्षिण अमेरिका और पाँचवें नंबर पे अंटार्कटिका। ठीक है, ये अंटार्कटिका रहा। और छठे नंबर पे आपका यूरोप है और सातवें नंबर पे ऑस्ट्रेलिया है। तो ये है महाद्वीपों का क्रम। अब आइए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए एशिया महाद्वीप के बारे में पढ़ते हैं। एशिया महाद्वीप, इसके बारे में हम पढ़ते हैं। तो इसके बारे में यही है, मानचित्र में आपने देखा एशिया महाद्वीप है। इस महाद्वीप में अनेक देश स्थित है, जैसे चीन, ईरान, जापान इत्यादि। एशिया महाद्वीप के उत्तरी में आर्कटिक महासागर है, ठीक है, तथा दक्षिण में हिंद महासागर है। हिंद महासागर का नाम हिंद नाम के आधार पर पड़ा है। एशिया महाद्वीप के पश्चिम में यूरोप महाद्वीप है। कौन सा महाद्वीप है? यूरोप है। यूरोप और एशिया मिलकर यूरेशिया कहलाते हैं। विश्व की सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला हिमालय इसी महाद्वीप में स्थित है। विश्व की सबसे ऊँची चोटी माउंट एवरेस्ट आठ हज़ार आठ सौ पचास मीटर जिसकी ऊंचाई है, हिमालय पर्वत में ही स्थित है। इसके अलावा दुनिया की छत कहा जाने वाला तिब्बत का पठार, दक्कन का पठार, पामीर का पठार एशिया महाद्वीप के प्रमुख पठार हैं। गंगा, यमुना, सतलज, सिंधु, दजला, फरात, ह्वांगहो, इरावदी, ब्रह्मपुत्र आदि नदियाँ इसी महाद्वीप में बहती हैं। इन्हें आपको एटलस में ढूंढ लेना चाहिए। आगे देखते हैं एशिया। एशिया जो है मानसूनी जलवायु, जल संरक्षण की जरूरत मानसूनी जलवायु की महत्वपूर्ण विशेषता है। वर्ष में तीन चार महीने में लगभग अस्सी प्रतिशत जल की वर्षा हो जाती है। बाकी बचे महीनों में पानी की कमी का सामना करना पड़ता है। किसानों की फसलें सूख जाती हैं। ये सारी कुछ दिक्कतें हैं यहाँ पे, ये आपको दिया गया है जिससे कि ये छत के वर्षा जल का संचयन इसमें दिखाया गया है। अब देखिए आगे अफ्रीका महाद्वीप। इस महाद्वीप को उत्तर पश्चिम में एटलस पर्वत है, उत्तर में सहारा मरुस्थल है तथा इसके इसके मिस्र देश में विश्व की सबसे लंबी नदी नील नदी बहती है। इसकी प्रमुख नदियों में नाइजर, कांगो, लिम्पोपो और ये प्रमुख नदियाँ हैं, नाइजर, कांगो और लिम्पोपो। ठीक है, ये प्रमुख नदियाँ हैं कहाँ की? अफ्रीका महाद्वीप की। आगे देखते हैं अफ्रीका महाद्वीप में क्या क्या है। कांगो नदी भूमध्य रेखा को दो बार काटती है, जबकि लिम्पोपो नदी मकर रेखा को दो बार काटती है। यहाँ का विक्टोरिया जलप्रपात विश्व प्रसिद्ध है, जो अपनी सुंदर प्राकृतिक छटाओं के लिए जाना जाता है। संसार में प्रसिद्ध हीरे सोने की सबसे बड़ी खानें ड्रेकेंसबर्ग की खानें हैं, जो कि साउथ अफ्रीका में स्थित हैं। मिस्र देश में विश्व प्रसिद्ध पिरामिड है। आपको जान के आश्चर्य होगा कि सबसे पहले मानव जन्म तथा विकास इसी महाद्वीप में हुआ था। आगे।